Hello students, how are you? I hope you are fit and fine at your home and doing your homework regularly. So today we start now chapter third, Our Past. Chapter first और सेकंड हम कंप्लीट कर चुके हैं आवर पास्ट के, और थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपने चैप्टर फर्स्ट और में क्या रीड किया कि कैसे ब्रिटिश ने यहाँ सर्वे करवाया, कैसे यहाँ की सारी जानकारी इकट्ठी की। सेकंड में हमने देखा कि कैसे उन्होंने धीरे धीरे बंगाल के नवाबों को हराया, कैसे उन्होंने मैसूर के टीपू सुल्तान हैदर अली को हराया, कैसे उन्होंने मराठों के साथ यहाँ युद्ध करके बंगाल पर कम्प्लीटली अपना अधिकार कर लिया था। तो आज हम ये लेसन के अंदर रूलिंग द कंट्री साइड, यानी कि गाँव के लोगों पर कैसे उन्होंने रूल करना शुरू किया। अब तक तो क्या था कि उन्होंने बड़े शहर बंगाल, कर्नाटका, मैसूर, ये सब बड़े-बड़े शहरों पर उन्होंने कंट्रोल किया था। अब उन्होंने लगा कि यहाँ से उनकी इनकम है वो थोड़ी सी कम है, तो वो गाँव के लोगों पर भी कैसे शासन करें। तो रूलिंग द कंट्री साइड, ग्रामीण एरिया पर शासन। Okay, look at this picture. इस पिक्चर के बारे में हम फर्स्ट पैराग्राफ में रीड करेंगे। द कंपनी बिकम द दीवान। क्या बन गई थी? जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो दीवान बन चुकी थी। कब बनी? ऑन 12 अगस्त 1765। तो 12 अगस्त सेवनटीन सिक्सटी, सत्रह सौ पैंसठ में the Mughal emperor appointed the East India Company as a Diwan of Bengal. तो जो मुगल एम्परर के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या पद दे दिया? दीवान ऑफ बंगाल, बंगाल का दीवान बना दिया अगस्त 1765 में। The actual event most probably took place in Robert Clive tent. ये जो इवेंट थी, घटना थी, वो रॉबर्ट क्लाइव का एक टेंट था वहाँ पर हुई थी। विद ए फ्यू इंग्लिशमैन, वहाँ पर थोड़े से इंग्लिशमैन थे और थोड़े से इंडियंस थे, एज विटनेस, गवाह के तौर पर। But in the painting above, जो ऊपर पेंटिंग दिखाई गई है, the event is shown as a majestic occasion. तो ऐसा दिखा रखा है कोई बहुत बड़ा क्या है, समारोह है, अवसर है। Taking place in a grand setting, इसके लिए एक बड़ी सेटिंग की गई है। Painter was commissioned by Clive to record the memorable event in the Clive life. तो ये क्लाइव के एक राइटर के द्वारा पेंटिंग बनाई गई है, पेंटर के द्वारा पेंटिंग बनाई गई है, जिसने पेंटर को उसने आज्ञा दी थी कि मैं अपने इस जो ओकेजन है जिस पर हम दीवान बन रहे हैं, इस ओकेजन को अपनी मेमोराइज करना चाहता हूँ, अपनी याददाश्त रखना चाहता हूँ। तो एक, अ, क्लाइव की लाइफ की सबसे अच्छी यादगार घटना थी, इसलिए उन्होंने इसको पेंटिंग बनाने के लिए कहा था। The grant of Diwani clearly was one such event in the British imagination. तो जो दीवानी मिलनी थी, बंगाल का दीवानी का जो पद था वो ब्रिटिश को मिला था, वो वास्तव में एक बहुत ही बड़ी घटना थी, उनके लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट थी। उन्होंने इंडिया पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल करना शुरू कर दिया था। As Diwan the company became the chief financial administrator of the territories under it control. वैसे तो मुगल बादशाह यहाँ राजा के नाम से राज करते थे, बट जो मेन काम था वो कंपनी ने करना शुरू कर दिया था। यहाँ से रेवेन्यू इकट्ठा करना किसने शुरू कर दिया था? कंपनी के द्वारा शुरू कर दिया गया था। यानी कि आर्थिक मामलों का मुख्य शासक, चीफ फाइनेंशियल कौन बन चुके थे? ईस्ट इंडिया कंपनी के governor general. Now it had to think of administrating the land and organising organising it revenue resources. अब उनके लिए शासन चलाना और इनकम के जो सोर्सेज थे उनके और रास्ते ढूंढना कि रिवेन्यू के रिसोर्सेज थे उनको ढूंढना था कैसे अपने इनकम को इंक्रीज किया जाए, कैसे अपनी आमदनी को बढ़ाया जाए। This had to be done in a way that could yield enough revenue to meet the growing expenses of the company. इसके लिए वो एक ऐसा रास्ता ढूंढना चाहते थे, कौन सा, कि जिससे कंपनी के जो बढ़ते हुए खर्च हैं, एक्सपेंसेस हैं, उन खर्चों को पूरा करने के लिए ज़्यादा पैसा, ज़्यादा इनकम कहाँ से आई। तो वो इन, इनकम कहाँ से इकट्ठी करते थे? रेवेन्यू से, इन लगान से। एक ट्रेडिंग कंपनी, एक व्यापार करने वाली company had also to ensure that it could buy the product it needed and sell what is wanted. यानी कि अब उनको ऐसे प्रोडक्ट को खरीदना था, ऐसे प्रोडक्ट की ज़रूरत थी जो अपने यूरोप के अंदर वह आसानी से बेच सकें। इसलिए वो इंडिया के अंदर वो क्रॉप्स ही उगाना चाहते थे जिनकी ज़रूरतें यूरोप के अंदर थी। Over the years the company also learn that it had to move with some quotation. तो कंपनी के अब समझ में आ चुका था कि सावधानी के साथ उन्हें अब आगे काम करना है। Being as alien power it needed to pacify those who in the past had ruled the countryside. अब उनकी जो ताकत थी, अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए उन्हें क्या नीडेड नीडेड लग रहा था कि किस चीज़ की ज़रूरत है, उन पास्ट के रूलर से बात करना जो कंट्री साइड यानी ग्रामीण लोगों पर शासन करते थे, उन लोगों से वो बातचीत करना चाहते थे। उन लोगों को वो इंजॉय अथॉरिटी एंड प्रेस्टाइज, यानी कि जो राजा गाँव पर शासन कर रहे थे उन लोगों को शांत रखना था और अपने सम्मान को और अपनी अथॉरिटी को, सत्ता को बढ़ाना था। Those who had held local power had to be control but they could not be entirely eliminated. तो इस प्रकार जो स्थानीय सत्ता के शासक थे, यानी कि ग्रामीणों पर जो रूल कर रहे थे, उनको कंट्रोल में लेना ज़रूरी था। उनको कंट्रोल में लेने के बाद ही वो अपनी इनकम को इंक्रीज कर सकते थे। लेकिन उसकी सत्ता को ख़त्म नहीं करना चाहते थे, एंटायरली एलिमिनेटेड, उसको पूरी तरह से ख़त्म नहीं करना चाहते थे। How was this to be done, ऐसा कैसे हो सकता है? इन this chapter, इस चैप्टर के अंदर we will see how the company come to colonize the countryside, कैसे उन्होंने गाँव के लोगों पर भी अपना कानून शुरू कर दिया था, अपना शासन शुरू कर दिया था। ऑर्गेनाइज रेवेन्यू सोर्सेज, और उन्होंने जो रेवेन्यू है, लगान है, उनके संसाधन कैसे जुटाए।
Redefine the right of people and produce the crop it wanted. और लोगों के किस तरह से अधिकार तय कर दिए, ये कहा गया कि आपके ये अधिकार हैं, इन्हीं का प्रयोग कर सकते हो, और कैसे उन फसलों को उगाना शुरू करवा दिया जिन फसलों को वो, जिन फसलों की ज़्यादा उनको ज़रूरत थी, अंग्रेज़ों को ज़रूरत थी, जिस सामान की ज़्यादा ज़रूरत थी उसी सामान को वो प्रोड्यूस करवाना चाह रहे थे। रेवेन्यू फॉर द कंपनी, अब कंपनी के लिए आमदनी क्या थी, मेन रेवेन्यू था। The company had become the Diwan, क्या बन चुके थे, दीवान बन चुके थे। But it still saw itself primarily as a trader, लेकिन अब भी वह अपने आप को एक ट्रेडर मानते थे, व्यापारी मानते थे। It wanted a large revenue income but was unwilling to set up any regular system of assessment and collection. तो वो रिवेन्यू इकट्ठा करने के लिए, इन रिवेन्यू की इनकम को बढ़ाने के लिए कुछ ऐसा सिस्टम लागू करना चाहते थे जो रेगुलर सिस्टम बनाया जा चुके, यानी कि जो इनकम है वो रेगुलर बनी रहे, वो उसको इकट्ठा करते रहे। The effort was to increase the revenue as such as it could and why sorry buy fine cotton silk clothes as cheaply as possible, यानी कि वो रेवेन्यू को इंक्रीज करना चाहते थे और ऐसी चीज़ें खरीदना चाहते थे जैसे फाइन कॉटन, अच्छी कॉटन, सिल्क के कपड़े चीपली सस्ते दामों पर यहाँ से खरीदना चाहते थे। विद इन फाइव ईयर्स, पाँच सालों के अंदर value of good bought by company in Bengal double, जो खरीद रहे थे जिन वस्तुओं को उनकी कीमत यहाँ डबल हो चुकी थी। बिफोर 1865, यहाँ 1765 आएगा क्योंकि अब ये क्या बने हैं, दीवान बने हैं। तो इससे पहले the company had purchased good in India, जो भी वस्तुएँ यहाँ से परचेज करती थी, खरीदती थी बाहर से, बाय इंपोर्टिंग गोल्ड, उनको इंपोर्ट करना पड़ता था गोल्ड और सिल्वर, यानी कि जो वस्तुएँ खरीदती थी उसके बदले में क्या देना पड़ता था, सोना और चांदी। फ्रॉम ब्रिटेन, कहाँ से मंगवाते थे वो, ब्रिटेन से मंगवाते थे, और यहाँ सोने और चांदी के बदले जो सामान खरीदते थे उसको ब्रिटेन भेजते थे। Now the revenue collected in Bengal could finance the purchase of good for export. अब उन्होंने जो रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, जो लगान इकट्ठा करते थे, कहाँ से, बंगाल से, उसी पैसे से अब वो वस्तुएँ खरीदने लगे और उसी को एक्सपोर्ट यानी कि कहाँ भेजना शुरू कर दिया, ब्रिटेन के अंदर भेजना शुरू कर दिया। Soon it was clear that the Bengal economy was facing a deep crisis. जल्दी ये पता चल गया था कि बंगाल की जो इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है, वो बहुत बड़े संकट में है। Artisan were deserting villages since they were being forced to sell their good to be company at low prices. जो आर्टिशियन थे, कलाकार थे, वो गाँव छोड़कर दूर दूसरे स्थानों पर जाना शुरू कर दिया था। क्यों? क्योंकि उनको अपनी वस्तुएँ, जो चित्रकार, चित्रकार की हुई वस्तुएँ सस्ते दामों पर बेचनी पड़ती थी। किसको?
ईस्ट इंडिया कंपनी को। अब उनकी मर्जी के प्राइस से, यानी कि जो प्राइस वो चाहते थे सस्ती कीमत पर वो उनको खरीदते थे। Peasant were unable to pay the dues that were being demanded from them, यानी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा डिमांड रखी जा रही थी किसान भी उसे देने में अनेबल थे, अयोग्य थे। Artisanal production was in decline, जो चित्रकला का काम था वो भी धीरे धीरे खत्म होता जा रहा था। Agriculture cultivation showed sign of collapse, और धीरे धीरे जो खेती का काम था वो भी कोलैप्स होता जा रहा था, खत्म होने की कगार पर था। Then 1770 में terrible famine killed 10 million people in Bengal, और बंगाल के अंदर एक बहुत बड़ा अकाल पड़ा। कब? 1770 में। One third of the population was wiped, और उस टाइम की जो पॉपुलेशन थी उसका एक तिहाई लोग मारे गए थे। किसमें? जो बहुत बड़ा टेरिबल फेमाइन आया था बंगाल के अंदर। अब ये वीकली मार्केट की पिक्चर दिखाई गई है कि कैसे लोग अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी गुड्स को मार्केट के अंदर सेल करते थे। नीड टू इम्प्रूव एग्रीकल्चर, अब ब्रिटिश क्या सोच रहे थे, क्या माइंड में उनके क्या आइडिया आ रहे थे कि जो एग्रीकल्चर है उसमें इम्प्रूव कैसे किया जाए, कैसे सुधारा जाए। तो साइड में आप पिक्चर यहाँ देख रही हैं, चार्ल्स कान कॉर्नवालिस है, जो आगे इसके बारे में हम रीड करेंगे। उन्होंने एक परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस लागू किया गया था। ये परमानेंट सेटलमेंट कब लागू किया गया था इसके बारे में हम इसमें रीड करेंगे। If the economy was in ruin, अगर इस प्रकार से अर्थव्यवस्था खत्म होती जा रही थी तो could the company be certain of it revenue income, तो कहाँ से उसकी जो रिवेन्यू इनकम है वो कहाँ से आएगी। Most company official began to feel, जो ज़्यादातर कंपनी के अधिकारी थे वो उन्होंने ये फील महसूस करना शुरू कर दिया था that investment in land had to be encourage, that agriculture had to be improve. अगर उनको अपनी रेवेन्यू में इंक्रीज करना है, अपने लगान में बढ़ावा देना है, तो उसको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कहाँ करना पड़ेगा? ज़मीन पर। ज़मीन पर इन्वेस्टमेंट करेंगे, पैसा खर्च करेंगे, तभी तो प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सकता है। तो इसलिए वो क्या सोच कर रहे थे कि एग्रीकल्चर को सुधार करेंगे। How was this to be done, कैसे किया जा सकता है? आफ्टर टू डिकेड्स, दो दशकों के बाद, two decades means twenty years of debate on the question, इस प्रश्न पर 20 सालों तक क्या चलता रहा debate. The company finally introduce the permanent settlement settlements in 1793। Company के द्वारा एक सेटलमेंट तैयार किया गया जिसको परमानेंट सेटलमेंट के नाम से जाना गया। कब तैयार किया? 1793 में। किसके द्वारा? चार्ल्स कॉर्नवालिस के द्वारा। By the term of the settlement, इस सेटलमेंट के according the raja and talukdar were recognised as a zamindar. जो राजा थे या तालुकदार थे उनको जमींदार की मान्यता दी गई। They were asked to collect rent from the peasant, वो किससे कलेक्ट करेंगे रेवेन्यू को? पीसेंट से, किसानों से। And pay revenue to the company, और किसको दे देंगे? कंपनी को दे देंगे। तो ये काम किसको सौंप दिया गया? राजा और तालुकदार को। That is it was not to be increase ever in future. उस टाइम पे ये बोला गया था कि जो रेवेन्यू है इसको फ्यूचर में इंक्रीज नहीं रखा जाएगा, इसका ये परमानेंट सेटलमेंट है, यानी कि हमेशा के लिए यही टैक्स रहेगा। It was felt that this would ensure a regular flow of revenue into the company coffers. इस तरह से वो सोच रहे थे कि जो रेगुलर रेवेन्यू लिया जाएगा, टैक्स लिया जाएगा, उससे किसमें बढ़ोतरी होगी? कंपनी कॉफर में, कंपनी के खजाने में वृद्धि होती रहेगी। At the same time encourage the zamindar to invest in the improving the land. और इसी टाइम जो ब्रिटिश थे वो क्या फील कर रहे थे कि जमींदारों द्वारा इन्वेस्टमेंट करवाया जाएगा, किसकी इंप्रूवमेंट करने के लिए? जमीन की इंप्रूविंग करने के लिए, जमीन में सुधार करने के लिए। Since the revenue demand of the state would not be increase, इस प्रकार से जो डिमांड थी रेवेन्यू की उसको नहीं बढ़ाया जाएगा। जमींदार वुड बेनिफिट, इससे किसको बेनिफिट होगा? जमींदार को। And increase production from the land, और जमीन से प्रोडक्शन भी इंक्रीज होगा। ये सब कौन सोच रहे थे? ब्रिटिश के ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल सोच रहे थे, लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं था। द प्रॉब्लम्स आ रही थी, किसको प्रॉब्लम आ रही थी? पेशेंट्स को, किसानों को, जो रेवेन्यू देते थे, लगान देते थे। The permanent settlements however created problem, बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी। कंपनी ऑफिशियल सून डिस्कवर्ड, जल्दी ही कंपनी के अधिकारियों ने देखा that the zamindar were in fact not investing in the improvement of, जो जमींदार हैं वो पैसा खर्च नहीं कर रहे हैं किस पर? इंप्रूवमेंट ऑफ द लैंड, जमीन के सुधार में। The revenue that had been fixed was so high, जो फिक्स किया गया था रेवेन्यू वो बहुत ज़्यादा हाई था, ऊंचा था, ज़्यादा मात्रा में था। That the zamindar found it difficult to pay, कई बार इस प्रकार जमींदार के सामने डिफिकल्टी आ रही थी पे करने में, यानी कि वो उसको पे नहीं कर पा रहे थे। Anyone who failed to pay the revenue lost his zamindari. अगर कोई पेशेंट ये पैसे देने में फेल होता है, वो पैसे नहीं दे पाता है, तो क्या है, लोस्ट ही जमींदारी, अपनी जमींदारी को खो देता था, उसकी ज़मीन को छीन लिया जाता था। Numerous zamindars were sold off at auction organised by the company. कई जमींदारों की ज़मीन को ऐसे ही क्या किया जाता था, नीलामी की जाती थी, नीलाम उनसे छीन लिया जाता था कंपनी के द्वारा। By the first decade of the nineteen century, ये नाइनटीन सेंचुरी की बात चल रही है कि उसके फर्स्ट डिकेड में सिचुएशन चेंज, बदलाव हुआ सिचुएशन में। The prices in the market rose, जो मार्केट के अंदर कीमतें थी गुड्स की वो रोज हुई, बढ़ी। एंड कल्टीवेशन स्लोली एक्सपेंडेड, और जो खेती का काम है वो भी धीरे धीरे एक्सपेंड होने लगा, बढ़ने लगा। This meant an increase in the income of zamindar, इस प्रकार से जमींदारों के इनकम में क्या हुआ, सुधार हुआ। But no gain for the company, लेकिन ये ज़्यादा किसको नहीं मिला, जो इनकम हुई थी कंपनी को, it could not increase revenue demand, क्योंकि वो किसको नहीं बढ़ा रहे थे, रिवेन्यू की डिमांड को नहीं बढ़ा रहे थे। तो हैड बीन फिक्स्ड परमानेंटली, क्योंकि वो पहले ही इसको परमानेंट कर चुके थे। Even then the zamindar did not have an interest in improving the, क्योंकि जमीन की इम्प्रूवमेंट करने में किसानों की कोई इंटरेस्ट नहीं था, कोई दिलचस्पी नहीं थी। Some had lost their land, कुछ किसान तो अपनी ज़मीन को लोस्ट कर चुके थे, खो चुके थे इन इन अर्लियर ईयर्स, पिछले सालों में, of the settlements. Other now और कुछ दूसरे possibilities of earning without the trouble, कुछ किसान अपनी इनकम को इंक्रीज कर रहे थे, जो उनकी अर्निंग थी वो बढ़ रही थी। रिस्क ऑफ इन्वेस्टमेंट, यानी कि वो पैसा खर्च कर रहे थे। As long as the zamindar could give out the land to tenants and get rents, they were not interested improving the lands. इस प्रकार जो कुछ किसान थे जो बचे हुए थे, बिना किसी परेशानी के इनकम में उनकी में सुधार हो रहा था, लेकिन कुछ ज़मींदार अपनी ज़मीन को देकर उनसे लगान वसूलने, जिन ज़मींदारों से लगान वसूल किया जाता था वो किसान अपनी ज़मीन में सुधार करने के लिए कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे, कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे थे। इस प्रकार किसान ज़बरदस्ती हो रही थी किसानों पर खेती करने के लिए, लेकिन उनका खुद का कोई इंटरेस्ट नहीं था। On the other hand in the villages, दूसरी तरफ जो गाँव के अंदर थे, cultivator found the system extremely oppressive, यानी कि जो किसान थे उन पर दिखाई दे रहा था कि दमनकारी सिस्टम, ऑपरेसिव सिस्टम था, उन पर ज़्यादा दबाव डाला जा रहा था। The rent had paid to the zamindar was high, जो लगान उनसे लिया जा रहा था वो बहुत ज़्यादा मात्रा में था। His right on the land was secure, और कई बार तो उनकी ज़मीन क्या थी, असुरक्षित थी, अगर वो नहीं दे पाए तो उनकी ज़मीन छीन ले, छीन ली जाएगी। To pay the rent he had to often take a loan from, कई बार वो रिवेन्यू को पे करने के लिए, लगान देने के लिए क्या लेते थे, लोन लेते थे। किससे, मनी लेंडर से, जो बड़े-बड़े क्या थे मनी लेंडर्स, जिसको हम आज के तौर पर महाजन बोल सकते हैं। When he fail to pay, जब वो पैसा देने में फेल हो जाता था, he was evicted from the land and had he had cultivated for generation, यानी जिस जमीन को वो अपनी कई जनरेशन से अपनी इनकम का सहारा मानता आ रहा था या अपनी इनकम करता आ रहा था, वह ज़मीन छीन ली जाती थी। कई बार तो मनी लेंडर के द्वारा, या मनी लेंडर से नहीं छीनता तो कई बार कंपनी के द्वारा उसकी ज़मीन छीन ली जाती थी। अब look at this side, Mahal.
महल क्या है? In British revenues record Mahal in a revenue states which may be a village, a group of village, यानी कि यहाँ हम ग्रुप ऑफ विलेजेस, गाँव के एक समूह को क्या बोलते हैं? महाल बोलेंगे। A new system is device, एक नया सिस्टम बनाया गया, किसके द्वारा? ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने महसूस किया कि जो परमानेंट सेटलमेंट है वो ज़्यादा क्या नहीं हो पाया, ज़्यादा होपफुल नहीं है, ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो इसके लिए उन्होंने नया सिस्टम बनाया। By the early 19th century many of the company official were convinced that the system of revenue had to be changed again. तो कई जो कंपनी के अधिकारी थे उनके दिमाग में क्या चल रहा था कि ये जो सिस्टम है उसको बदल देना चाहिए दोबारा से। How could revenue be fixed permanently at a time when the company needed more money to meet its expenses of administration and trade. तो अब अंग्रेज अधिकारी थे वो मान रहे थे कि जो परमानेंट फिक्स किया गया है रेवेन्यू उसमें उनका जो खर्च है वो नहीं निकल पा रहा है, उनके खर्च नहीं चल पा रहा है, तो इसलिए व्यापार के लिए और एडमिनिस्ट्रेशन के लिए उनको नए सिस्टम को लागू करना होगा। तो नया सिस्टम क्या है इसके बारे में हम रीड करेंगे। नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस, अब कहाँ का बात चल रही है यहाँ? इंडिया के सब कंटिनेंट के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में। वो Bengal presidency, most of this area now in Uttar Pradesh. आज जहाँ हमारा उत्तर प्रदेश है उस एरिया की बात है ये। English man called Holt Mackenzie, एक अंग्रेज है जिनका नाम है Holt Mackenzie, devise the new system, एक नया सिस्टम लागू किया। Came into effect in 1822, जो कब लागू किया गया? 1822 में। He felt that the village was important social institution in North Indian society and needed to be preserved. उसने कहा कि नॉर्थ ईस्ट का जो पार्ट है, जो विलेजेस हैं, गाँव हैं, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण संस्था है उन, इनके इनकम के लिए, इसलिए यहाँ पर नीडेड टू बी प्रिजर्व, उनको सुरक्षित रखा है, रखना है। अंडर his direction, उसके निर्देश के according collectors went from village to village, जो कलेक्टर थे रेवेन्यू इकट्ठा करते थे वो गांव, एक गांव से दूसरे गांव भेजे गए। इंस्पेक्टिंग, क्या करने के लिए? जांच पड़ताल करने के लिए, किसकी? लैंड की। मेजरिंग द फील्ड, खेतों को मापा गया, रिकॉर्ड रखा गया। Custom and right different groups, यानी कि अलग-अलग लोगों के जो ग्रुप हैं वहाँ किस प्रकार के रीति रिवाज हैं, क्या उनके अधिकार हैं। The estimates revenue of each plot within a village, और क्या एस्टिमेट लगाया गया कि गांव की जितनी भी जमीन है उस पर कितना ले-, हम रेवेन्यू इकट्ठा कर सकते हैं। Added up the calculate the revenue that each village, यानी प्रत्येक गांव से कितना रेवेन्यू वो ले सकते हैं। This demand was to be revise period periodically, यानी कि जो डिमांड थी वो कुछ टाइम के लिए कितनी रखी, अलग रखी जाएगी और दूसरे आने वाले टाइम में इसको बढ़ाया भी जा सकता है। नॉट परमानेंटली फिक्स्ड. अब की बार जो सिस्टम लागू करेंगे उसको परमानेंट नहीं रखेंगे। The charge of collecting the revenue, जो लगान के रूप में इकट्ठा किया जाएगा, paying it to be the company, किसको दिया जाएगा? कंपनी को। Given to the village headman, यानी कि कौन इकट्ठा करेगा गाँव से ये रेवेन्यू? गाँव का मुखिया, रेदर देन द जमींदार। किसकी बजाय? अब जमींदार की बजाय गाँव का मुखिया ही रेवेन्यू को इकट्ठा करेगा और वही किसके पास भेजेगा? कंपनी के पास। दिस सिस्टम के टू बी नोन, इस सिस्टम को क्या नाम दिया गया था? महालवारी सेटलमेंट। फर्स्ट जो सेटलमेंट था वो परमानेंट सेटलमेंट किसके द्वारा? कॉर्नवालिस के द्वारा। कब? 1793 में। अब दूसरा जो सिस्टम है वो होल्ट मैकेंजी के द्वारा, कब? 1822 में। इसका नाम क्या रखा गया? महालवारी सेटलमेंट। महालवारी क्यों रखा? क्योंकि गाँव से लिया जाता था। सेकंड, थर्ड सिस्टम है जो है मुनरो सिस्टम। किसके बारे में रीड करेंगे? मुनरो सिस्टम के बारे में। मुनरो सिस्टम में क्या है? In the British territories in south, वह बात क्या थी? नॉर्थ वेस्ट में। अब कहाँ के एरिया की है? साउथ के में। Similar move away from the ideas of permanent settlement. इसी तरह का एक दूसरा आइडिया उनके दिमाग में आया जो पहले लगाया था उन्होंने परमानेंट सेटलमेंट में। The new system that was devised came known as the Ryotwari. दूसरा जो अब सिस्टम लागू किया गया वो किस नाम से? रेतवार या रेतवारी। It was tried small scale of Captain Alexander Read. ये नाम है कि एक ब्रिटिशर का पूरा नाम है Captain Alexander Read. Some of the area, कुछ एरिया में इसने यह सिस्टम लागू किया था। Taken over by the company after the war with Tipu Sultan. जब टीपू सुल्तान के साथ युद्ध लड़ रहे थे, सेकंड चैप्टर में हमने जो रीड किया था, उस समय अलेक्जेंडर रीड ने कुछ एरिया में इस सिस्टम को लागू किया गया था। And this system was gradually extend all over South India. और बाद में मुनरो के द्वारा, थॉमस मुनरो के द्वारा इस सिस्टम को पूरे साउथ इंडिया के अंदर लागू कर दिया गया। तो इसमें इसके बारे में क्या समझ में आया? जो रेतवारी सिस्टम था वो किसके द्वारा लागू किया गया? थॉमस मुनरो के द्वारा। और पहले इसके बारे में किसने लागू किया था? अलेक्जेंडर के बारे में। रीड और मुनरो दोनों क्या फेल्ट कर रहे थे? In the south there were no traditional zamindar, कोई परंपरागत पुराने जमींदार नहीं थे। Settlement they argue had to made directly with the cultivator, यानी कि वो डायरेक्ट किससे रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे? कल्टीवेटर, रेत यानी किसानों से। Who had tilled the land for the generation, जो इस जमीन पर कई जनरेशन से, कई पीढ़ियों से खेती करते आ रहे हैं। Their field had to be carefully, इस प्रकार से उनके खेत भी केयरफुल रहेंगे।
And separately surveyed before the revenue revenue इकट्ठा करने से पहले उन्होंने सर्वे करवाया उस एरिया का। मुनरो that तो मुनरो क्या सोचा था कि British should act as paternal father figures protecting the raiyat under their charge यानी कि वो एक पिता की तरह अपने किसानों की क्या करेंगे? प्रोटेक्ट करेंगे, सुरक्षा करेंगे। ये किसने सोचा था? मुनरो ने सोचा था। तो आज हम ऑल वाज not well, लेकिन ये सब क्या था? सही नहीं था। तो इस प्रकार ये सही क्यों नहीं था, इसके बारे में रीड करेंगे। With in few year after, कुछ सालों के बाद नया system were imposed, it was clear that all was not well with them, यानी कि ये सब तरीके सही नहीं थे। Driven by the desire to increase the income from land, यानी ज़मीन से जो उनका रिवेन्यू था, उनकी इच्छा थी रिवेन्यू को बढ़ाना, इंक्रीज करना। Revenue official fix too high, जो लगान था वो बहुत ऊंचा था, बहुत ज़्यादा था। पीसेंट वर अनेबल टू पे, किसान इसको नहीं दे पा रहे थे। Raiyat fled the country side, किसानों ने गांव को छोड़ना शुरू कर दिया। Villages become deserted in many region, किसान गांव पूरी तरह से खाली हो चुके थे। Optimistic official had imagine that the new system would transform the peasant into rich enterprising farmer, but this did not happen. यानी कुछ ब्रिटिशर की क्या सोचना था कि इस तरह से किसानों को क्या करेंगे, वो मदद करेंगे, लेकिन ये सब क्या हुआ, उल्टा हुआ, ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि किसान इन सब से दुखी होकर गांव को छोड़कर कहीं दूसरे एरिया में चले गए थे। तो आज हमने जितना भी चैप्टर रीड किया है, आप ध्यान से वीडियो को सुनेंगे और लेसन को समझेंगे, बाकी कल करेंगे।